प्यारे बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? अच्छे तो हैं ना? बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग दो का पाठ चार पढ़ने वाले हैं। यह एक कविता है जिसका नाम है कठपुतली। इस कविता के कवि हैं भवानी प्रसाद मिश्र जी। बच्चों, आप जानते हो कठपुतली क्या होती है? देखा है आपने कभी कठपुतली का नाच? बच्चों, कट का मतलब होता है काष्ठ यानी लकड़ी और पुतली का मतलब है गुड़िया। तो कठपुतली का मतलब हुआ लकड़ी की गुड़िया। कठपुतली का खेल बहुत पुराना खेल है जिसे गुड़ियों अथवा पुतलियों के नाटक द्वारा खेला जाता है। गुड़ियों के औरत और मर्द रूपों द्वारा जीवन के अनेक प्रसंगों को नाटक के रूप में मंच पर प्रस्तुत किया जाता है। कठपुतलियां या तो लकड़ी की होती हैं या कपड़े की या फिर कागज़ की लुगदी की। आजकल तो पेरिस प्लास्टर से भी कठपुतलियां बनाई जाती हैं। इसके शरीर के भाग इस प्रकार जोड़े जाते हैं कि उनसे बंधी डोर खींचने पर वे अलग-अलग हिल सके। भारत में लगभग सभी प्रकार की पुतलियाँ पाई जाती हैं तथा पारंपरिक मनोरंजन में सदियों से पुतली कला का महत्वपूर्ण स्थान रहा है। पुराने नाटकों की तरह ही पुतली नाटक में महाकाव्यों और पुरानी कथा कहानियों पर आधारित नाटक दिखाए जाते हैं। देश के अलग-अलग प्रांतों की पुतलियों की अपनी एक खास पहचान होती है। उनमें उस जगह की चित्रकला, मूर्तिकला, वेशभूषा आदि की झलक मिलती है। राजस्थान की कठपुतलियाँ काफ़ी प्रसिद्ध हैं। यहाँ धागे से बांधकर कठपुतली नचाई जाती है। लकड़ी और कपड़े से बनी और राजस्थानी पोशाक पहने ये कठपुतलियाँ पुरानी कथाओं पर आधारित नाटकों द्वारा लोगों का मनोरंजन करती हैं। पुराने समय में तो अमर सिंह राठौड़, पृथ्वीराज चौहान, हीर रांझा, लैला मजनू और शीरी फरहाद आदि कथाएँ ही कठपुतली खेल में दिखाई जाती थी। लेकिन आजकल देश व समाज के महत्वपूर्ण विषयों के साथ साथ हास्य, व्यंग्य, ज्ञान देने वाले व अन्य मनोरंजक कार्यक्रम दिखाए जाने लगे हैं। जैसा कि आप इन सब चित्रों में देख सकते हो, अनेक प्रकार की कठपुतलियाँ हमारे देश में हैं। तो आइए पाठ की ओर बढ़ते हैं। कविता शुरू करने से पहले आइए हम जान लेते हैं कि कवि भवानी प्रसाद मिश्र हमें इस कविता के द्वारा क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। इस कविता में कठपुतलियाँ स्वतंत्रता की इच्छा से स्वयं अपनी बात व्यक्त कर रही हैं। उनके समक्ष स्वतंत्रता को साकार बनाने वाली चुनौतियाँ हैं। धागे में बंधी हुई कठपुतलियाँ पराधीन हैं। इन्हें दूसरों के इशारे पर नाचने से दुख होता है। दुख से बाहर निकलने के लिए एक कठपुतली विद्रोह करती है। वह अपने पांव पर खड़ी होना चाहती है। उसकी बात सभी कठपुतलियों को अच्छी लगती है। स्वतंत्र रहना कौन नहीं चाहता? लेकिन जब पहली कठपुतली पर सबकी स्वतंत्रता की ज़िम्मेदारी आती है, वह सोच समझकर कदम उठाना ज़रूरी समझती। तो चलिए किताब खोलिए, अब हम कविता पढ़ेंगे। कविता का दृश्य देखिए। एक कठपुतली दिखाई दे रही है, जिसके चारों ओर धागे ही धागे बंधे हैं। बेचारी बहुत बुरी हालत में है। हाथ में, पैर में, पूरे शरीर में धागे बंधे हैं। और इन धागों को किसने पकड़ रखा है? एक मनुष्य ने, जो कि पर्दे के पीछे से इस कठपुतली को नचा रहा है, उसे अपने इशारों पर चला रहा है और कठपुतली धागों से बंधी परेशान है और इंसान के इशारों पर नाचने को मजबूर है। जरा सोचिए कि कठपुतली यदि इंसान की तरह सोचने की शक्ति रखती तो किस प्रकार के भाव उसके मन में आते। बच्चों, वह धागों से बंधी है, इसलिए उसे किसी प्रकार की कोई स्वतंत्रता प्राप्त नहीं है। वह दूसरों के अधीन है। इस तरह से उसका जीवन बहुत ही परेशानी व दुख में गुजर रहा है। उसे यह सब पसंद नहीं, इसलिए वह विद्रोह करती है। तो कविता के द्वारा हम कठपुतली के मन के भावों को जान पाते हैं।
आपको याद होगा आपकी पुस्तक का पहला पाठ आपने पढ़ा था ना? याद है आपको? कविता थी वह भी। नाम था हम पंछी उन्मुक्त गगन के। इस कविता में भी कवि ने पक्षी की स्वतंत्रता के बारे में बात की थी। पक्षी पिंजरे में रहकर बिल्कुल भी खुश नहीं है। वह आज़ादी से खुले आकाश में उड़ना चाहता है और अपनी अनेक इच्छाएँ पूरी करना चाहता है। इस कविता में भी हमें आज़ादी के महत्व के बारे में बताया गया था। उसी प्रकार कठपुतली पाठ में भी कवि ने हमें कठपुतली के मन में आने वाले स्वतंत्रता के भावों के बारे में बताया है। बच्चों, हमारे देश में स्वतंत्रता का महत्व हमारे देशवासी अच्छे से जानते हैं। आपको भी पता ही होगा कि हमारे देश ने कितनी मुश्किल से अंग्रेज़ों से आज़ादी पाई थी। किस तरह पूरे देशवासियों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। कुछ उसी तरह की भावना हमें यहाँ कठपुतलियों के अंदर दिखाई दे रही है। चलिए कविता पढ़ना शुरू करते हैं। कठपुतली गुस्से से उबली, बोली, ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे? इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पांवों पर छोड़ दो। सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए। मगर पहली कठपुतली सोचने लगी, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। तो बच्चों, कैसी लगी कविता? छोटी सी, बहुत ही सरल और आसानी से समझ आने वाली कविता है। हम आगे बढ़ते हैं और इसका अर्थ समझने की कोशिश करते हैं। पहली पंक्तियाँ देखिए। कठपुतली गुस्से से उबली। उबलना क्या होता है बच्चे? जैसे आप देखते हो, आग पर अगर हम दूध रखें या पानी रखें तो थोड़े समय में उसमें उबाल आना शुरू हो जाता है। कठपुतली के अंदर किस चीज का उबाल आ रहा है? गुस्से का। वह गुस्से से उबल रही है, अर्थात उसके मन में बहुत गुस्सा भरा हुआ है। और गुस्से से उबलकर वह बोलती है, ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे? अर्थात वह धागों से परेशान है। वह चाहती है कि ये धागों से उसे छुटकारा मिल जाए। फिर वह कहती है, इन्हें तोड़ दो। तोड़ने का मतलब छुटकारा पाना। मुझे मेरे पाँव पे छोड़ दो। पाँव पर छोड़ने का क्या अर्थ हुआ बच्चों?
कि वह धागे तोड़कर स्वतंत्र होना चाहती है। उसके मन में कभी कोई खुशी नहीं आई, कभी उसने स्वतंत्र जीवन नहीं जिया, हमेशा से दूसरों के ऊपर निर्भर रही। अब वह इन धागों को तोड़कर बाहर निकलना चाहती है और दूसरों से स्वतंत्रता पाना चाहती है। अब वह परतंत्र नहीं रहना चाहती। इसके बाद उसकी बात सुनने पर दूसरी कठपुतलियाँ जो उसकी साथी थीं, उसके साथ थीं, उसके आसपास ही थीं, उन्होंने जब उसकी बात सुनी तो उन्होंने क्या कहा? सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए। ऐसा बच्चों आपने भी कई बार देखा होगा, जैसे एक कोई बच्चा माता-पिता से किसी चीज़ की फरमाइश करता है तो उसे सुनकर दूसरे बच्चे भी फरमाइश करने लगते हैं और कुछ ना कुछ मांगना शुरू कर देते हैं। वैसा ही कुछ यहाँ पर कठपुतलियों के घर में हो रहा है। एक कठपुतली के मन में जैसे ही इच्छा आई कि वह स्वतंत्र हो जाए, उसे सुनते ही दूसरी कठपुतलियाँ भी सोचने लगी मन में कि हाँ हाँ बात तो इसकी सही है। तो वह भी बोलने लगी कि हाँ हम भी स्वतंत्र होना चाहते हैं, हमें भी आज़ादी चाहिए। वे कहने लगी कि बहुत दिन हो गए हमने अपने मन के छंद नहीं छुए, अर्थात हमने अपनी मन मर्जी से जीवन नहीं जिया, अपने अनुसार कुछ काम नहीं किया। जो दूसरे उनसे काम करवाते हैं वे वही काम करती हैं, जैसे नचाते हैं, बिठाते हैं, उठाते हैं, वही उन्हें करना पड़ता है। कभी भी स्वतंत्रता के जीवन का मजा उन्होंने नहीं लिया। तो वे सब भी उसकी बात सुनकर स्वतंत्र होने के लिए उत्तेजित हो उठी। उनके मन में भी आया कि हाँ, हम भी अपने मन अनुसार जीवन जिएं। अगली पंक्तियाँ देखिए। मगर पहली कठपुतली सोचने लगी, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। तो बच्चों ये प्रश्न उसके मन में क्यों आया जब दूसरी सभी कठपुतलियाँ भी उसकी तरह ही तैयार हो गईं आजाद होने को, तो वह सोच में पड़ गई। यह सोच उसकी किस कारण आई उसके मन में? क्या कारण हो सकते हैं? आप बताइए, सोचिए जरा। क्या-क्या कारण हो सकते हैं कि कठपुतली को अपना विचार गलत लगने लगा, उस पर वह फिर से सोचने लगी। इसका कारण हो सकता है कि उसे लगा कि जब सभी मेरे कहने पर स्वतंत्र हो जाएँगे तो उनकी जिम्मेदारी मुझ पर आ जाएगी। क्या मैं वह जिम्मेदारी संभाल सकूँगी? क्या मैं उनका ध्यान रख सकूँगी? क्या मैं उनका भविष्य सुरक्षित रखने में कामयाब होऊँगी?
तो ये सब बातें सोचने के बाद उसने सोचा कि यह इच्छा करना गलत है, क्योंकि उसे लग रहा था कि भविष्य कैसा होगा, कैसा नहीं होगा, इस बारे में बहुत चिंता है, क्योंकि वह कभी भी स्वतंत्र नहीं रही, कभी उन्होंने एक कदम भी स्वयं नहीं चला, हमेशा ही दूसरों पर निर्भरता भरा जीवन उन्होंने जिया है। तो अब अलग होकर धागों से छूट कर वह चल पाएँगी या नहीं, उनका भविष्य सुरक्षित होगा या नहीं, यह सब बातें सोचते हुए कठपुतली ने अपना विचार बदल दिया। तो कैसी लगी बच्चों आपको कविता? आपने इसे मज़े से सुना है ना? अब आप लोग मेरे साथ फिर से इस कविता को गाएँगे। आपके पास पुस्तक है तो खोल लीजिए, नहीं तो मुझे सुनकर मेरे साथ साथ आप गाइए। एक पंक्ति मैं गाती हूँ, एक पंक्ति आप गाइए। कठपुतली गुस्से से उबली। बोलिए मेरे बाद इस पंक्ति को फिर से सुनिए। कठपुतली गुस्से से उबली, बोली, ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे? इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पांव पर छोड़ दो। सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए, मगर पहली कठपुतली सोचने लगी, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। बहुत अच्छा बच्चों, मुझे आशा है कि आपको कविता बोलने में बहुत मज़ा आया होगा। तो आइए अब हम थोड़े से प्रश्न कर लेते हैं, देखते हैं प्रश्नों के उत्तर आप दे पाते हो या नहीं। सबसे पहले मैं आपसे बहुविकल्पीय प्रश्न पूछूँगी। मैं आपको प्रश्न बताऊँगी और उसके उत्तर के विकल्प बताऊँगी। आपने सही विकल्प चुनना है। पहला प्रश्न, कविता के कवि का नाम बताइए। याद ही होगा आपको, विकल्प सुन लीजिए। पहला विकल्प है प्रेमचंद, दूसरा शिव मंगल सिंह सुमन, तीसरा महादेवी वर्मा या चौथा विकल्प भवानी प्रसाद मिश्र। कौन है कवि बताइए? सही कहा आपने, भवानी प्रसाद मिश्र। दूसरा प्रश्न, बताइए कि कठपुतली को गुस्सा क्या देखकर आया? विकल्प हैं धागे देखकर, रस्सी, मानव को देखकर या फिर संसार को देखकर। उत्तर क्या है बच्चों? धागे देखकर। सही। तीसरा प्रश्न, कवि ने धागों से बंधी कठपुतली के मन की क्या इच्छा प्रकट की है? विकल्प सुनिए, गुलाम होने की, स्वतंत्र होने की, ये दोनों या कोई नहीं? उत्तर क्या है बच्चों? स्वतंत्र होने की। जी हाँ। अगला प्रश्न सुनिए, कठपुतली स्वतंत्र क्यों होना चाहती है? उसे स्वतंत्रता प्रिय है। दूसरा विकल्प है, वह बहुत समय से परतंत्र है। तीसरा, उसे आज़ादी चाहिए या ये सभी। तो उत्तर क्या है आपका? बिल्कुल सही, ये सभी, ये तीनों विकल्प सही हैं। पांचवा प्रश्न देखिए, कठपुतली किसकी ज़िम्मेदारी से घबरा जाती है? एक कठपुतली की, दो कठपुतलियों की, पाँच कठपुतलियों की या सबकी? उत्तर है सबकी। सही। अगला प्रश्न, पांव पर छोड़ना, इसका क्या अर्थ है बच्चों? विकल्प सुनिए, गुलाम बनाना, स्वतंत्र करना, सीधे खड़े रहना या पांव बांधना। क्या उत्तर है इसका? स्वतंत्र करना। जी हाँ। सातवां प्रश्न, कठपुतलियों को किस से नचाया जाता है? विकल्प सुनिए, बिजली से, दूसरा धागों से, तीसरा छड़ी से और चौथा जादू से। कैसे नचाते हैं कठपुतलियों को बताइए? धागों से। सही उत्तर। आठवां प्रश्न है, अंत में कठपुतली किस सोच में पड़ गई? सही विकल्प बताइए इसका। विकल्प सुनिए। पहला विकल्प है, कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। दूसरा, हमें कौन आज़ाद करेगा। तीसरा, हमें आज़ाद होना चाहिए। या चौथा, आज़ाद होकर क्या करेंगे। तो कौन सी सोच आई उसके मन में कविता के अंत में?
सही उत्तर है, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। ये बात उसके मन में कविता के अंत में आ जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ वाक्य मैं बोलूँगी और आप बताएँगे कि ये वाक्य सही हैं या गलत। पहला वाक्य सुनिए। स्वतंत्र होने का विचार सबसे पहले एक कठपुतली के मन में आया। बताइए, सही है या गलत? यह वाक्य सही है। दूसरा वाक्य, कठपुतलियाँ दूसरों के इशारों पर नाचकर बहुत खुश थीं। बताइए सही या गलत? यह वाक्य गलत है। आगे चलते हैं। कठपुतली अपने शरीर के आगे पीछे बंधे हुए धागों को देखकर परेशान थी। बताइए बताइए जल्दी से, सही या गलत? सही वाक्य है। अगला वाक्य है, पहली कठपुतली की बात दूसरी कठपुतलियों को अच्छी नहीं लगी। बताइए सही या गलत? यह वाक्य गलत है। अगला वाक्य है, कठपुतली बंधन तोड़कर स्वतंत्र होना चाहती थी। ये तो आपको याद होगा। सही है या गलत बताइए। यह वाक्य सही है। उससे अगला वाक्य है, कठपुतली को गुस्सा नहीं आया। बताइए, सही या गलत? गलत है ये वाक्य। अब हम पाठ के अंत में पाठ में आई महत्वपूर्ण बातों को एक बार दोहरा लेते हैं। एक और नई बात भी है बच्चों, आपने देखा कवि ने कठपुतली को बोलते, भाव प्रकट करते दिखाया है। ऐसा करने को मानवीकरण कहा जाता है, अर्थात निर्जीव वस्तु को कवि ने एक मानव की तरह चलते बोलते भाव प्रकट करते दिखाया है। इस तरह का चित्रण कवि कई बार अपनी कविताओं में करते हैं। तो बच्चों, कविता से हमने क्या मुख्य बात सीखी या कविता का मुख्य भाव क्या है? एक तो स्वतंत्रता बहुत ही महत्वपूर्ण है और सबका इस पर अधिकार है। हर व्यक्ति को, हर पशु को, प्राणी को स्वतंत्र रहने का अधिकार है और हमें किसी की भी स्वतंत्रता में बाधक नहीं बनना चाहिए और उन्हें स्वतंत्र रहने देना चाहिए, चाहे वह कोई पशु हो या कोई पक्षी। स्वतंत्रता सभी को प्रिय है तो दूसरी तरफ पराधीन कोई नहीं रहना चाहता, किसी को भी पराधीनता पसंद नहीं है।
तो बच्चों, यहाँ पर हमारा पाठ समाप्त होता है। आप इस कविता को पढ़िए, इसका अर्थ दोहराइए और इसके उत्तर भी लिखने का प्रयत्न कीजिए। नमस्कार।